railway rpf constable की नई भर्ती निकाल दी गई है दोस्तों। आइए जानते हैं क्या उसमें बदलाव है दोनों चीज में और क्या नोटिफिकेशन है, क्या डिटेल है, क्या ओरिजिनल है, सभी चीज आपको आसान भाषा में हम समझा देंगे ताकि आप इस वैकेंसी को भर भी पाएंगे और आसानी से इसको निकाल भी पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। जो ग्रुप डी में पहले का नियम था वही नियम इसमें लागू होगा और ये पूरा लौट जाएगा। तो ये आपका फॉर्म फी हो जाएगा। अब एज के लिए आप लोग का बहुत सारा डाउट था, इसलिए आपको बोले कि बहुत सारा बदलाव भी हुआ है। और आप देखेंगे कांस्टेबल में क्या होता है ना कि थोड़ा सा आपका ये लॉन्ग जंप, rpf constable का ये जो भर्ती है दोस्तों वो अपना सिलेबस के लिए जाना जाता है, जो रिटन सिलेबस और फिजिकल सिलेबस दोनों में कौन ज्यादा आसान होता है जिस पर आपको फोकस करना चाहिए, इस बिंदु पे भी चर्चा करेंगे। नमस्कार दोस्तों, Anand Study Online चैनल में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। तो एक बहुत बड़ी खुशखबरी, चाहे इस वीडियो का पूरे भारत में कहीं से भी देख रहे हैं, आपके लिए खुशखबरी है कि rpf यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स में आप लोग को कांस्टेबल बनने का मौका मिलेगा। उसके लिए नया भर्ती निकाला गया है। क्या अप्लाई डेट है? तो अप्लाई डेट आप लोग का रखा गया पंद्रह अप्रैल से लेकर चौदह मई तक, यानी करीब करीब एक महीने तक आप लोग का अप्लाई डेट दिया जाएगा, जिसमें इतने सारे डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास होंगे तो आप भर भी पाएंगे। और जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपने लिख करके रख लीजिए, ये जरूरी आप लोग के लिए काम आएगा, ठीक है। तो अभी हम चर्चा करने वाले हैं आपका rpf यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के बारे में कि क्या डिटेल निकल करके सामने आ रहा है। एक बड़ी भर्ती का अनुमान हम लोग लगा रहे थे, जितना भी आपको हम पहले भी वीडियो दिए थे इसका, उसमें आपको बताया था कि भर्ती बढ़ सकता है। लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे तो करीब करीब कांस्टेबल के लिए यानी कि सिपाही के लिए आपको बताया है पहले भी हम कि rpf सबसे बढ़िया जॉब होता है। अगर कांस्टेबल लेवल में आप जॉब चाहते हैं तो rpf constable काफी आसान होता है, आपका जिंदगी भी काफी बेहतरीन होता है, रिस्क भी काफी कम होता है और पैसा भी आप अच्छा खासा कमा पाते हैं rpf में, जो कि अदर कांस्टेबल से आप देखेंगे कंपेयर करके तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। कोई भी कांस्टेबल से आप कंपेयर करिएगा तो rpf का कांस्टेबल ज्यादा बढ़िया होता है, इसलिए सरकार इसमें सीट ही कम निकालता है। और ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है और सीट आपके पास बयालीस सौ आठ कांस्टेबल के लिए, और बाकी टोटल सीट अगर हम लोग देखेंगे तो छियालीस सौ साठ सीट निकाला गया, ठीक है, छियालीस सौ साठ, जिसमें बयालीस सौ आठ जो सीट है वो कांस्टेबल के लिए है और बाकी का जो सीट होगा वो एसआई यानी सब इंस्पेक्टर के लिए होगा, rpf दरोगा के लिए होगा, ठीक है। तो उसके भी बहुत सारे लोग भरेंगे। अभी हम कांस्टेबल के लिए चर्चा करने वाले हैं क्योंकि बहुत सारे लोग कांस्टेबल का फॉर्म भरने वाले हैं और आपका सपना है कि इस तरह का वर्दी मेरे शरीर पे होना चाहिए और हम भी देश का सेवा रेलवे में रह करके रेलवे के उन्नति के लिए करना चाहते हैं ताकि देश को आगे बढ़ाने में मेरा योगदान रहे और हमारा जीवन भी सिक्योर हो जाए। तो rpf का जॉब आपके लिए बेहतरीन होगा, ठीक है। आइए अगर हम आगे बढ़ते हैं इसमें, तो अप्लाई डेट आप लोग को बताएं कि 15 अप्रैल, तो 15 अप्रैल से लेकर के 14 मई तक आप इस फॉर्म को भरेंगे, ऑनलाइन फॉर्म भराएगा। इसके लिए कुछ फीस, फीस भी लगेगा आपका, जो कि जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए पांच सौ रुपया लगने वाला है, ठीक है, पांच सौ रुपया लगेगा, और एससी एसटी के लिए दो सौ पचास, और ये पांच सौ में आपका चार सौ रुपया लौटा दिया जाएगा अगर आप एग्जाम देने जाएंगे तब।
अभी तो आपको लग जाएगा पाँच सौ रुपया। अगर आप एग्जाम सेंटर पर जाते हैं, एग्जाम दे देते हैं, तो इसमें से चार सौ रुपया सिक्योरिटी मनी के तौर पर लिया गया है, वो लौटा दिया जाएगा। एग्जाम नहीं देने जाएंगे तो ये पूरा पाँच सौ आपका कट जाएगा। जो ग्रुप डी में पहले का नियम था वही नियम इसमें लागू होगा और ये पूरा लौट जाएगा। तो ये आपका फॉर्म फी हो जाएगा। अब एज के लिए आप लोग का बहुत सारा डाउट था, इसीलिए आपको बोलो कि बहुत सारा बदलाव भी हुआ है। और आप देखेंगे कांस्टेबल में क्या होता है ना कि थोड़ा सा आपका ये लॉन्ग जंप ज्यादा लिया जाता है। चौदह फीट आप किसी भी कांस्टेबल में नहीं देखेंगे कि चौदह फीट का लॉन्ग जंप किसी भी कांस्टेबल में लिया जाता है, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा फिजिकल पे ध्यान ज्यादा देना होता है, उसके लिए क्या करना है और रिटर्न कैसे निकलेगा वो सबके लिए मेरे पास है। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं, धीरे धीरे सब कुछ आपको हम समझाते चलेंगे, ठीक है। अगर एज का बात करें तो आप लोग बहुत सारा पूछ रहे थे कि एज में आगे बढ़ेगा एज कि नहीं, छूट मिलना चाहिए, बहुत दिन से वैकेंसी नहीं आया है तो छूट मिलना चाहिए। सरकार के कान में थोड़ा सा पहुंचा यह खबर, क्योंकि आप लोग जो कमेंट्स करते हैं वो सरकार भी देखता है, ऐसा नहीं है यूट्यूब है और यूट्यूब सरकार के हाथ में भी है, मतलब सरकार भी उस पर नजर रखता है, तो वो जानता है, चाहता है कि किस बात से ज्यादा जो है विरोध ना हो, उस चीज को लागू कर दिया जाए। ऐसे वैकेंसी आता अगर आप लोग नहीं कमेंट्स करते या नहीं चाहते, नहीं बोलते, तो हो सकता है ये छूट नहीं आपको एज में देखने को मिलता, लेकिन तीन साल का छूट मिला जो कि बेहतरीन है। कोरोना के चलते अट्ठारह से शुरू होगा, यानी कम से कम आपका एज अट्ठारह हो जाना चाहिए, तब आप rpf constable भर पाएंगे, ठीक है, भर पाएंगे। आप कांस्टेबल भी भर सकते हैं, एसआई भी भर सकते हैं अपने क्वालिफिकेशन के आधार पे। अगर आप टेंथ पास कर लिए हैं तो आप rpf का वैकेंसी भर सकते हैं अगर अठारह साल के हो गए तो। और अठारह से अट्ठाईस यानी जनरल ईडब्ल्यूएस वाले जितने भी हैं वो अठारह से अट्ठाईस तक भर सकते हैं। ओबीसी वालों के लिए अठारह से इकतीस, तीन साल का एक्स्ट्रा छूट मिलता है। अट्ठारह से इकतीस तक ओबीसी वाले, एससी एसटी जो भी होंगे वो अट्ठारह से तैंतीस साल तक इस फॉर्म को भर सकते हैं। और इसके बाद ये अपॉर्चुनिटी आपको नहीं मिलेगा, एज में इतना ज्यादा छूट नहीं मिलने वाला है आपको, ठीक है। इसी बार मिला, नेक्स्ट बार से नहीं मिलेगा। तो डॉक्यूमेंट्स भी आपको हम बता दिए, एज भी आपको क्लियर कर दिए, फॉर्म फी भी आपका क्लियर कर दिए, योग्यता भी आपको हम बता दिए कि टेंथ पास मात्र चाहिए, टेंथ पास कर लेंगे। सबसे पहले अगर सिलेक्शन प्रोसेस का हम बात करना चाहेंगे तो रिटन टेस्ट सबसे पहले इसमें होता है, लिखित परीक्षा। लिखित परीक्षा क्या है? लिखित परीक्षा सबसे पहले फॉर्म भरेंगे ना, फॉर्म भरेंगे, उसका एडमिट कार्ड जो आएगा उसके बाद आपका रिटन टेस्ट होगा, ठीक है, रिटन टेस्ट। तो रिटन टेस्ट में क्या होगा, तो रीजनिंग से क्वेश्चन आएगा, मैथ से आएगा, जीके जीएस से आएगा क्वेश्चन, ठीक है। टोटल क्वेश्चन आपका 120 नंबर का आना, मतलब 120 क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, और यही डिसाइड करेगा कि आप फिजिकल में पहुंचेंगे भी या नहीं पहुंचेंगे। अब आप सोच के पूरा तैयार होंगे rpf के लिए कि हमको फिजिकल निकालना है, इसके लिए पूरा मेहनत करना है, रिटर्न छोड़ देंगे तो यहां तक पहुंच ही नहीं पाएंगे ना, रिटर्न नहीं क्वालिफाई करेंगे तो यहां कैसे पहुंचेंगे आप। और रिटर्न का करीब करीब दस गुना रिजल्ट दिया जाएगा, जो कि आप देखेंगे ये बयालीस हजार हो जाएगा, है ना। तो ये भी फायदा मिलेगा आपको, सीट बढ़ जाएगा फिजिकल में पहुंचने के लिए। फिर उसके बाद मेडिकल होगा, वहां कुछ हटाएंगे लोग, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कुछ हटाएंगे, मेरिट में कुछ हटाएंगे, तो अंतिम रूप से इतना का चयन किया जाएगा, जो कि आप समझ रहे हैं। तो लड़का भी इस फॉर्म को भर सकता है और लड़की भी भर सकती है और तैयारी दोनों कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन फिजिकल पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा और रिटर्न उतना जरूर करिएगा जितना हम बताने का प्रयास करेंगे, ठीक है। और भी इस पे वीडियो आएगा, सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूरी है आपके लिए, क्योंकि जो भी वीडियो आएगा सबसे पहले आपके पास पहुंच पाएगा। सब्सक्राइब लाइक और शेयर तीनों चीज आप करिए।
और मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंचेगा और वो बताएगा कि कैसे तैयारी करना। ज्यादा क्लास कोचिंग के फेयर में पढ़ना नहीं है, बर्बाद हो जाइएगा, ठीक है। लोग पढ़े हैं, बर्बाद हुए हैं। रीजनिंग 35 क्वेश्चन पूछेगा, मैथ 35 क्वेश्चन पूछेगा और जीके जीएस 50 क्वेश्चन पूछेगा। अब देखिए आप लोग पूछ रहे थे कि इसके लिए सबसे बेस्ट क्या होगा। आपके सामने यहाँ पे लग क्या रहा होगा, अग्रवाल कार्ड के द्वारा, अग्रवाल Examcart के द्वारा बुक भी निकाल दिया गया। और लेटेस्ट बुक यानी कि आप देखेंगे rpf का ये सॉल्व पेपर है। किसी भी तरीका से सॉल्व पेपर को जरूर बनाइए। सॉल्व पेपर क्या होता है, तो विगत वर्षों में जो पूछे गए सवाल rpf के एग्जाम में है वो सभी क्वेश्चन आपके सामने रहेंगे, वो बनाइए, कैसा क्वेश्चन पूछा उस पर तैयारी करिए, मेहनत करिए और समझिए कि कैसा क्वेश्चन पूछा है। तो ये आपका बुक है, इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे दिए हैं, इसको ऑनलाइन आप परचेज करके जरूर मंगवा लीजिए और पढ़िए इसको। इसका खासियत क्या है, यहाँ पे देखिएगा, 17 नवीनतम सॉल्व पेपर दिए गए हैं, द्विभाषीय यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिया गया है। आपका क्वेश्चन का भी जो लैंग्वेज होगा हिंदी इंग्लिश होगा, तो यहाँ भी ये बुक में हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन मिलेगा। क्वेश्चन कौन सा, तो रीजनिंग का, मैथ का, जीके जीएस का सब क्वेश्चन आपको मिलेगा, ठीक है, वहां पे पढ़िएगा इस बुक में। तो फिर ओरिजिनल सॉल्व पेपर यहाँ पे दिया गया है, कांस्टेबल बुक पुरुष महिला दोनों के लिए, ऑनलाइन भर्ती परीक्षा के लिए है, और rpf रेलवे सुरक्षा बल या इसको आरपीएसएफ रेलवे सुरक्षा विशेष बल भी बोलते हैं, तो ये दोनों के लिए काम करेगा, ठीक है। अग्रवाल Examcart की तरफ से आपको ये बुक का हम लगा दिया यहाँ पे, इसका लिंक नीचे दे दिया है, जरूर इसको परचेज करके आप लोग लाइए। Solve paper previous year question आपको मिल जाएगा, ठीक है। और आपको बता देना चाहते हैं कि इनका एएलपी पर भी बुक आता है, अगर आप लोग एएलपी वाला भी फॉर्म भरेंगे, असिस्टेंट लोको पायलट वाला, तो उसका भी इनका बहुत सारा बुक आता है, ठीक है, यहाँ पे लग के आ रहा होगा, उसको भी परचेज अगर करना चाहते हैं तो नीचे लिंक दिया गया कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन में, उसको भी आप परचेज कर सकते हैं। वैसे rpf पर ज्यादा फोकस करिएगा अगर ये भरे हैं तो, ठीक है। एएलपी वाला भी हम दे दिए, किसी किसी को जरूरत होगा तो अपना पूरा कर लेंगे, ठीक है। लिंक वगैरह सब नीचे मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि रीजनिंग सबसे आसान है, यहां से 35 क्वेश्चन पूछा जा रहा है। मैथ थोड़ा सा हार्ड है, यहां से 35 क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जीके जीएस हार्ड और आसान दोनों होता है, क्योंकि लोग जब जनरल कंपटीशन में उतरते हैं ना तो जीके जीएस तो छोड़ते ही नहीं है, चाहे प्रैक्टिस सेट करें या फाउंडेशन बैच पढ़ें, टारगेट पढ़ें, बुक ही पढ़ें, जीके जीएस तो पढ़ते रहते हैं। तो 50 क्वेश्चन आपका जीके जीएस से पूछा जाएगा 120 क्वेश्चन में से, ठीक है, तो महत्वपूर्ण है। और दो सब्जेक्ट पे अगर आप कमांड बना लिए, रीजनिंग हो गया, जीके जीएस हो गया, तो लगभग समझिए कि आपका रिजल्ट हो जाएगा। इसका रणनीति का वीडियो हम लाएंगे, कैसे क्या टाइम टेबल लगा करके आपको पढ़ना पड़ेगा ताकि आप इस बार rpf का जॉब ले लें और कहीं भी फालतू भटकने का आपको जरूरत ना पड़े। क्योंकि हमसे जुड़े हुए जितने भी लोग होते हैं वो चाहते हैं कि हम खुद से सेल्फ स्टडी करके, क्योंकि आपको पता है हम सेल्फ, सेल्फ स्टडी पे थोड़ा सा ज्यादा मेहनत करना चाहते हैं, थोड़ा सा ज्यादा फोकस करना चाहते हैं, इसलिए सेल्फ स्टडी वो स्टडी है जो आपको औरों से हमेशा से बेहतर बनाया। और इस सिलेबस को आपको तैयार करने के लिए थोड़ा सा विशेष ध्यान आपके टाइम पर भी देना होगा। 90 मिनट का समय 120 क्वेश्चन के लिए दिया जा रहा है, तो थोड़ा सा कम है, टाइम मैनेजमेंट भी जरूरी होगा। साथ में एक उपहार जो कि one by three negative marking, मतलब 3 क्वेश्चन गलती करिएगा तो एक क्वेश्चन का मार्क्स आपसे काट लिया जाएगा, ठीक है।
तो गलती कम करना है। हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन आपको दिखेंगे, ऑनलाइन एग्जाम होने वाला, कोई दिक्कत नहीं होगा, सीबीटी, ठीक है। और खास बात यह कि फाइनल मेरिट आपका इसी पे बनेगा, तो इस पे ज्यादा ध्यान देना है। देखिए फिजिकल में बहुत सारे लोग डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, इसलिए हम बोल रहे हैं कि रिटर्न को लेकर के चलना ही है, लेकिन फिजिकल पे ही मेहनत करना है, है ना। दोनों एक दूसरे का वाइस वर्सा है, इसलिए क्योंकि यहाँ पे देखेंगे आपका हाइट लिया जा रहा है, रनिंग लिया जा रहा है, हाई जंप है, चेस्ट है, लॉन्ग जंप है, तो ये खेल नहीं है, आप आसानी से नहीं कर सकते हैं, ठीक है। पुलिस बन रहे हैं आप। और यहाँ पे देखेंगे लॉन्ग जंप चौदह फीट का क्यों है, अब ट्रेन का आपका सफर होगा, ठीक है, स्टेशन पर का आपका सफर होगा, कब जंप करना पड़ेगा, कब दौड़ना पड़ेगा, कब किसको दौड़ करके कैच करना पड़ेगा, कौन भाग रहा है कौन, तो ये सब मतलब दौड़ भाग उछल कूद आपके जीवन में होगा, इसलिए इतना ज्यादा आपसे मांगता है ताकि आप इसमें तंदुरुस्त रहेंगे तो आपको कभी दिक्कत नहीं आएगा नौकरी करने में। पैसा भी अच्छा खासा है, कोई दिक्कत नहीं होता। हाइट हो गया एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मेल के लिए, पुरुष के लिए, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, 1.6 किलोमीटर यानी 1600 मीटर का रनिंग आपका 5:45 से पहले मांगता है, और 800 मीटर का रनिंग 3:45 यानी लड़कियों के लिए 3:45 से पहले मांगता है, 3 मिनट 45 सेकंड, ठीक है। तो ये आपको मेंटेन करना पड़ेगा, दौड़ इसका अच्छा खासा होता है, इसको भी मेंटेन करना पड़ेगा। मतलब फिजिकल ठीक ठाक होता है, एक कह सकते हैं कि आर्मी लेवल का होता है, ठीक है। हाई जंप अगर बात करेंगे तो चार फीट का लड़कों का होगा, तीन फीट का लड़कियों का होगा, ठीक है। और चेस्ट सिर्फ लड़कों का अस्सी से पचासी सेंटीमीटर का फुलाव, पांच सेंटीमीटर का फुलाव है आपके चाहिए आपको। लॉन्ग जंप आपका चौदह फीट का होगा, लड़कियों के लिए नौ फीट का लॉन्ग जंप होगा, जो कि ज्यादा ही है करीब, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है rpf के लिए फिजिकल, लेकिन फिजिकल से पहले रिटर्न पर ध्यान रखना है, क्योंकि रिटर्न अगर नहीं निकलेगा तो आप यहां तक पहुंचिएगा नहीं। और इस पर भी अच्छा खासा स्कोर करने के लिए हमसे जुड़े रहिए ना, आपको सब चीज हम बता देंगे कहां कहां से कितना क्वेश्चन कैसे आता है और कैसे आप तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। सब चीज हम बताएंगे। आपका कॉमेंट आना चाहिए, लाइक आना चाहिए और शेयर, सब्सक्राइब, ये सब फ्री में होता है, कोई चार्ज आपका लगेगा नहीं, ठीक है। मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जो हम बताने का प्रयास किए वो सब चीज आप समझ गए। नीचे कमेंट बॉक्स में या डिस्क्रिप्शन में लिंक वगैरह है बुक वगैरह का, जिसको जरूरत है जरूर मंगा ले, अच्छा बुक है, बहुत अच्छा है, क्योंकि उसमें प्रीवियस ईयर दिया गया है, कहीं से कोई दिक्कत आपको होगा नहीं, उससे पता चलेगा कि आपको पढ़ना कैसे rpf के लिए, और जो हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे वो सब आपको समझ में भी आएगा, ठीक है। सब लिंक को एक बार चेक कर लीजिएगा, तो कहीं भी कुछ छूटा नहीं, आपको हम सब चीज के बारे में बता ही दिए, ठीक है। रिटन टेस्ट होगा, फिजिकल होगा, डीवी होगा, मेरिट होगा, मेडिकल भी साथ में होगा। तो ये सब प्रक्रिया से होकर के अगर आप गुजर जाते हैं तो पता है आपको आप क्या बन जाएंगे, rpf constable का आपके पास एक डिग्री हो जाएगा। कहीं भी आप बता सकते हैं कि हम rpf में हैं, कांस्टेबल हैं, देश का सेवा रेलवे में रह करके हम कर रहे हैं, और बहुत अच्छा माना जाता है उसको, ठीक है। सब कुछ आपका अच्छा हो जाएगा, लड़की है चाहे लड़के हैं, ठीक है। मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए नॉलेज के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। अभी तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।